आइए दोस्तों, आज मैं आपको designer gown बनाना बताऊंगा, जिसके लिए ये कपड़ा मैंने लिया है सवा दो मीटर। इसको मैंने अच्छे तरीके से प्रेस कर लिया है। ये मैंने 25 सेंटीमीटर कपड़ा ब्लैक लिया है, इसमें मैं पाइपिंग वगैरह का काम करूँगा। और ये देखिए, इसको मैं लंबाई जो है इसकी वो बयालीस से इकतालीस इंच के करीब रखूँगा। वो मैंने अपने साइज़ के हिसाब से रखनी है, आप अपने साइज़ के हिसाब से रख सकते हैं। ये देखिए, ये इस तरीके से मैं इसकी लंबाई काटूँगा तैंतालीस इंच। तो ये तैयार हमारी बन के साढ़े इकतालीस के करीब आ जाएगी। आप अपने साइज़ के हिसाब से ले लें, देखिए इस तरीके से। और ये आर्म होल लेंथ भी है, ये भी आप अपने हिसाब से रख लें। मैं सवा सात पे रख रहा हूँ। इसकी कमर जो है मैं पंद्रह इंच पे रखूँगा। और हिप का इसमें निशान नहीं होगा क्योंकि इसमें चाक नहीं है। तो ये दो ही निशान, तीन निशान लगेंगे। इसको देखिए, ये ऐसे करके ये निशान सीधे कर लेंगे। ये देखिए ऐसे करके, ये थोड़े डार्क कर देता हूँ, कम नज़र आ रहा है ये। ये देखिए इस तरीके से। अब ये जो निशान लगाए मैंने, ये निशान है। अब ये देखिए, इसका सबसे मेन चीज़ जो है इसके अंदर लूजिंग का है। तो लूजिंग का हिसाब किताब क्या है कि हम यहाँ पे एक बेल्ट लगाएंगे। वो बेल्ट कैसे लगाएंगे जब हम बनाएंगे तो आपको बता देंगे। ये हम 11 इंच पे चेस्ट का इसका निशान लगा रहा हूँ मैं, और 6 इंच पे ये तीरे का नीचे वाले, और ऊपर जो तीरा आएगा इसका साढ़े छः इंच और पौने तीन इंच ब्रॉड। और इसकी कमर जो है, यहाँ से थोड़ा सा कमर जो है इसकी लूज रहेगी। तो कमर का हिसाब किताब जो है, या तो आप स्ट्रेट लगा लें, अगर स्ट्रेट नहीं लगाना है तो आधा इंच इसको इस तरीके से कम कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे तेईस लगाया, यहाँ पे हमने बाईस लगा दिया, मतलब यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच है और यहाँ ग्यारह इंच। अब ये देखिए, जो ये निशान जो है इसको हम इस तरीके से देखिए लगा लेंगे ये, और ये वाला इस तरीके से लगा लेंगे। अब ये निशान लगाने के बाद में देखिए इसका घेरा जो है नीचे का वो पूरा इस तरीके से रख देंगे। ये देखिए ऐसे करके, और इसकी इस तरीके से गुलाई कर लेंगे आप। ये गुलाई करने के बाद में ये जो नीचे वाला हिस्सा है इसको देखिए इस तरीके से तैंतालीस इंच, और इस तरीके से देखिए ये निशान लगा लेंगे ऐसे करके गुलाई करके।
इस तरीके से आप गुलाई कर सकते हैं। और अगर इस तरीके से नहीं करना है तो जो जैसे यहाँ से आपने नाप लिया ये, तो यहाँ से ये जो कोना आता है इसको ढाई तीन इंच आप ऊपर इस तरीके से करके ये तीन सवा तीन इंच के करीब आता है, उसको गुलाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये गुलाई करके ये आर्मोल के निशान लगा लेंगे इसका। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक पल्ला काट देंगे इसका इस तरीके से, जो हमारा फ्रंट का है। ये देखिए ऐसे करके, और इसमें एक इंच का मार्जिन इस तरीके से लेके, और अब ये इस तरीके से नीचे से देखिए गुलाई करेंगे। ये ये देखिए ये ऐसे करके गुलाई आ जाएगी। और यहाँ से इसको ऐसे करके एक इंच मार्जिन के हिसाब से इसकी देखिए कटिंग कर लेंगे। और यहाँ पे आगे इसको हल्का सा मार्जिन थोड़ा सा बढ़ा देंगे, डेढ़ दो इंच के करीब, ये यहाँ पे आ जाएगी। अब ये देखिए इसको इस तरीके से हटा के, अब अगर आप बैक का निशान लगाएंगे तो निशान लगा के इसकी कटिंग कर लें। ये देखिए ऐसे करके, और इसकी गुलाई कर लें। ये मैंने इस तरीके से काट दिया जैसे एक एक पल्ला जो काटते हैं, नहीं तो मैं ज़्यादातर कभी भी कटिंग करता हूँ तो मैं दोनों पल्ले एक साथ में काट देता हूँ, जिसमें बैक का मैं पहले काट लेता हूँ, उसके बाद में फ्रंट को छाँट देता हूँ। मैंने आज ये वाला भी तरीका बता दिया कि इसको आप किस तरीके से कटिंग करेंगे। ये देखिए ये हमारी बैक फ्रंट दोनों कटिंग हो गई। यहाँ पे एक कट लगा लेंगे और ये ब्रॉड का इस तरीके से कट लगा लेंगे, और एक कट यहाँ पे लगाएंगे चारों पल्लों पे। क्यों ये कट इसलिए लगाएंगे, यहाँ पे हमें एक स्टेप लगानी है जिसमें कि हमें डोरी डालनी है पट्टी लगा के, तो इसलिए ये चारों बराबर कट होना चाहिए। तो ये देखिए ये इस तरीके से ये हमारी बैक और फ्रंट कटिंग हो गई है। और कटिंग होने के बाद में देखिए अब ये कपड़ा जो बचा है इसमें से हम बाजू निकाल लेते हैं। बाजू की लंबाई अगर आप जैसे आड़ी निकालेंगे तो इसकी लंबाई देखिए आपकी ये पंद्रह इंच तक आ जाएगी, जिसमें चौदह इंच तैयार आपकी आ जाएगी। तो चौदह इंच अगर बाजू है तो आप इसको आड़ी भी निकाल सकते हैं। तो मैं इसमें से अभी आड़ी फ़िलहाल निकालूंगा बाजू, क्योंकि आड़ी में हमारा जोड़ नहीं आएगा, और अगर सीधी अगर हम बाजू निकालेंगे ना तो उसमें हमें जोड़ डालना पड़ेगा। देखिए इस तरीके से यहाँ पे ये निशान लगाएंगे और चौदह इंच की बाजू है, तो देखिए इस तरीके से ये साढ़े चौदह पे ये निशान आ जाएगा हमारा। यहाँ पे जहाँ पे ये कन्नी का जो कट आ रहे हैं और साढ़े ग्यारह इंच इसकी मोरी इस तरीके से ये थी ये, और ये हमारे सवा आठ इंच मुड्ढे की वो आ जाएगी। अभी हल्का सा इसमें मार्जिन आ रहा है, मगर इसमें जोड़ नहीं आया, अंदर की साइड में आ गया।
ये देखिए इस तरीके से। और अगर हम सीधी निकालते तो जोड़ हमारा लगाना पड़ता हमें। तो ये देखिए इसमें मार्जिन ज़्यादा नहीं लेंगे क्योंकि हमें पता है कि इसमें कितना मार्जिन रखना है। अब ये कस्टमर का होता तो उसमें थोड़ा ज़्यादा रखना पड़ता है क्योंकि कस्टमर लूज टाइट कराते रहते हैं। ये देखिए इसका यहाँ पे कट लगा लेंगे और ये आधा इंच के करीब इसमें फ्रंट का ये छाँट देंगे। अब ये देखिए ये बाजू हमारी छठी होगी। अब ये हमारी बैक और फ्रंट है, ये देखिए ये बैक फ्रंट है इस तरीके से। अब इसके अंदर हमें करना क्या है, देखिए एक निशान तो ये हमें ये पूरा उठाना है इस तरीके से। सबसे पहले जो निशान हमें उठाने के हैं जिसमें हमें पट्टी लगानी है तो हम पहले उठा लेंगे, क्योंकि अगर निशान हम पहले नहीं उठाएंगे ना तो वो दिक्कत हो जाएगी, फिर बाद में जब सिलाई लगाने लगते हैं ना तो जब दिक्कत हो जाती है। तो देखिए इस तरीके से ये पूरा निशान इस तरीके से उठा देंगे, ये निशान हो गया। इसी तरीके से ये हमारा, क्योंकि बैक में भी लगेगी, तो ये देखिए बैक में इस तरीके से, ये देखिए अभी हमारा सीधा निशान इस तरीके से लग गया, हमें इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अभी हमारे बैक और फ्रंट तो हो गए, ठीक है। अब इसमें से हम क्या करेंगे कि इसमें से हम एक पैच निकालेंगे यहाँ पे, क्योंकि ये कपड़ा थोड़ा सा कम है तो इस पैच में जो है ना हम बीच सेंटर से जोड़ लगाएंगे। तो मैं पहले वो पैच काट लेता हूँ और फिर इसको किस तरीके से बनाएंगे वो मशीन पे आपको बताएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने इस तरीके से पैच काट लिया। ये तो बैक का काटा है जो गला मैं पलटूंगा, और ये आगे का पैच है। तो देखिए इस आगे के पैच को मुझे करना क्या है कि इसमें मैंने ये जो कपड़ा ले रखा है ब्लैक वाला, एक तो मुझे यहाँ पे पाइपिंग लगानी है दोनों तरफ। ये पाइपिंग निकालने के बाद में फिर यहाँ पे देखिए और एक पाइपिंग नहीं चारों तरफ मैं निकालूंगा। तो पहले मैं सबसे पहले इसकी पाइपिंग पाइपिंग काट लेता हूँ और उसके बाद में पहले मैं यहाँ पे पाइपिंग निकालता हूँ दोनों पल्लों में, और उसके बाद में ये दोनों मिला के इस तरीके से मैं ये पाइपिंग निकाल लेता हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से मैंने ये पाइपिंग निकाल ली है। अब पाइपिंग निकालने के बाद में ये नीचे मैंने इस तरीके से देखिए सिलाई लगा दी है, और सिलाई लगा के देखिए इसको मैं इस तरीके से पलटूँगा। और ये देखिए और एक पाइपिंग मैंने इस तरीके से ये काट ली है, एक इंच चौड़ी। आप थोड़ी ज़्यादा भी काट सकते हैं, सवा इंच, वैसे एक इंच में निकल जाएगी आराम से, ज़्यादा मैं इसलिए कपड़ा वो नहीं करता। ये देखिए इसको इस तरीके से, क्योंकि ये इतनी चौड़ी इसलिए आराम से निकल जाएगी क्योंकि इसमें हमने पेपर पेस्टिंग चिपका रखी है ना, तो इसलिए पाइपिंग निकालने के चक्कर में हमने पेपर पेस्टिंग ये चिपकाई थी। ये देखिए इसको इस तरीके से ये ये देखिए ये इस तरीके से। अब इसको हम हल्का हल्का इस तरीके से हाथ से सेट कर लेंगे ये। ये देखिए ऐसे करके, और जितनी भी आपको बारीक निकालनी है बड़े आराम से निकल जाएगी। ये देखिए ऐसे, तो जितनी हमने ये निकाली थी इतनी ही चौड़ी निकालेंगे ये भी। ये देखिए ये इसी तरीके से ये मैं पूरी पाइपिंग निकाल लूँगा और उसके बाद मैं आपको दिखा। ये देखिए इसको मैंने इस तरीके से पूरी पाइपिंग ये निकाल ली है और पाइपिंग निकालने के बाद में देखिए इसको मैंने इस तरीके से फोल्ड करके और ये गले का निशान लगा लिया। देखिए ये इस तरीके से। अब ये गले का निशान लगाने के बाद में देखिए इसको हल्का सा और डार्क कर लूँगा मैं ऐसे करके। ये देखिए ऐसे करके। अब ये डार्क करने के बाद में ये देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड करके ये बराबर से ये देखिए ऐसे करके ये ये हमारा ये पूरा गला इस तरीके से ये निशान उठ गया। अब मैं इसकी जो फ्रंट है, फ्रंट को लेके ये देखिए जो ये फ्रंट वाला ये उल्टा वाला हिस्सा है इस तरफ, इस तरफ से मैं इसको ऐसे रख दूंगा उल्टे वाले हिस्से की तरफ से। ये देखिए ऐसे करके, और ये यहाँ से जो सेंटर है इसका मैं इस तरीके से सिलाई, क्योंकि ये सेंटर बिल्कुल देखिए इस तरीके से खुला हुआ है तो हमारा ये बिल्कुल पता चल रहा है कि सेंटर कहाँ पे आ रहा है। तो देखिए इस तरीके से ये ये सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए ये ऐसे करके, और फिर इसको इस तरीके से यहाँ से देखिए ऐसे करके मिला लेंगे, नीचे की साइड से झोल नहीं आना चाहिए, ऐसे करके बराबर। ये देखिए ऐसे करके, ऐसे करके देखिए ये देखिए ये इस तरीके से ये सिलाई लगाने के बाद में इसको मैं हल्का सा एक सूत के हिसाब से इसका मार्जिन काटूंगा ऐसे करके।
ये देखिए ऐसे करके, और यहाँ पे हल्के हल्के कट लगा लेंगे ऐसे। ये देखिए ये कट लगा के और इसको इस तरीके से ऐसे पलट देंगे। ये देखिए इसको ऐसे पलट के एक सिलाई यहाँ पे मैं लगा लूँगा ऐसे करके, जिसमें कि पाइपिंग मुझे लगानी है बाद में वो मैं लगा लूँगा। देखिए इस तरीके से, क्योंकि पाइपिंग अभी मैं ब्लैक कलर की लगा रहा हूँ तो इस पर सिलाई मैं अभी ब्लैक ही चला रहा हूँ, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कहीं पे पाइपिंग पे अगर हल्की सी सिलाई आपकी चढ़ जाती है तो अगर ब्लैक से जिस कलर की पाइपिंग लगा रहे हैं तो अगर उस पर चढ़ जाएगी ना नज़र नहीं आएगी, मैं इसलिए लगा रहा हूँ। बाकी कोशिश तो यही रहती है कि पाइपिंग पे सिलाई ना चढ़े। ये देखिए इस तरीके से ये ये देखिए ये गले की ये सिलाई इस तरीके से लगा ली है। और लगाने के बाद में देखिए अब इसका मैं यहाँ पे ये इस तरीके से एक पूरी सिलाई इस तरीके से लगा लूँगा। और लगाने के बाद में ये एक सिलाई यहाँ पे भी ये इस तरीके से लगा के, और ये जो खुला हुआ है यहाँ पे भी हम एक सिलाई इस तरीके से लगा लेंगे। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से ये मैंने पूरी पाइपिंग पे सिलाई लगा के और यहाँ पे भी सिलाई लगा दी है, और ये पाइपिंग मैंने इस तरीके से गले में निकाल ली है। ये देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए जो हमने यहाँ पे ये जो निशान लगाया था इस साइड में, ऊपर की साइड, तो इसके लिए मैंने देखिए ये दो पट्टी काटी है, एक इंच चौड़ी, एक सवा इंच चौड़ी है ये। तो इस साइड से तो मैंने इसको देखिए ऐसे करके कच्चा फोल्ड कर दिया है एक साइड से। अब ये देखिए जो दूसरी वाली साइड है इसको इस तरीके से देखिए मैंने एक साइड से फोल्ड करा था, दूसरी साइड से, ताकि आप लोगों को मैं बता दूं। ये देखिए ये इतनी करीब एक पैर, ये देखिए ऐसे करके, ये इधर से भी और ये इधर से भी, इसको हम ऐसे करके सिलाई लगा देते हैं जैसे हमने उसमें लगाई है उस साइड में। ये देखिए इस तरीके से ये सिलाई लगाने के बाद में जो हमने निशान लगाया था, जो हम पहले जो निशान लगाया था उस समय जो कट लगा के ये वाला, हम इसको देखिए इस तरीके से ऐसे करके फोल्ड करेंगे और इस निशान से इसको नीचे की साइड में यहाँ पे ऐसे करके लगा देंगे देखिए। और यहाँ पे अच्छी तरीके से पक्का कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे जब डोरी डालेंगे ना इसमें तो यहाँ पे थोड़ा सा खिंचाव आएगा, तो इसलिए इसको पक्का कर दें। ये देखिए ऐसे करके जो निशान हमने ये लगा रखा है हमें नज़र आ रहा है, तो इसलिए मैंने बोला था कि ये निशान पहले लगा लें, क्योंकि ये निशान अगर पहले लगा होगा ना तो ये सही रहता है। देखिए अब ये नज़र आ रहा है मुझे, और नहीं लगा हुआ होता ना तो इसमें थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है, क्योंकि फिर यहाँ बैठ के निशान लगाओ तो थोड़ा सा तिरछा हो जाता है कई बार। ये देखिए ऐसे करके ये देखिए ऐसे करके, और यहाँ पे इसको ऐसे पक्का कर देंगे। पक्का करने के बाद में ये सिलाई को इस तरीके से काट देंगे। और अब ये दूसरी वाली साइड से इसको भी देखिए पक्का करेंगे ऐसे करके। पक्का करने से पहले देखिए करना क्या है, ये जो हमने इसकी डोरी बना रखी है, इस डोरी को इसके अंदर ऐसे करके डाल देंगे। इसको आप बाद में भी डाल सकते हैं, आप किसी भी पेन की मदद से या किसी बाल पेन की मदद से डाल सकते हैं। मैं इसमें मैं पहले ही डाल के चलूँगा। देखिए ऐसे करके यहाँ से ऐसे करके लगा देंगे और इसको ऐसे करके ये देखिए ऐसे करके ये साथ साथ सिलाई लगाते जाएंगे और साथ साथ ये हमारी पड़ जाएगी इस तरीके से। ये देखिए ऐसे करके ये हमारी आराम से ऐसे पड़ गई यहाँ पे। और इसको हम यहाँ पे देखिए इस तरीके से पक्का कर लेंगे और ये धागा काट देंगे इसमें। और इसी तरीके से मैं ये फ्रंट में मैंने लगा लिया और बैक में भी मैं इसी तरीके से सेम लगा लूँगा और उसके बाद आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने बैक में भी इस तरीके से लगा ली है ये, और ये फ्रंट में भी, और मैंने ये बैक का गला भी देखिए इस तरीके से ये पलट लिया है। अब इसको देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये कंधी है इसकी, इसको कंधी को हम इस तरीके से देखिए ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए ऐसे करके, और ये इस तरीके से। अब ये देखिए जो ये सिलाई लगानी है हमें, तो सिलाई लगाने के लिए ना एक चीज़ का पूरा ध्यान रखना है। ये जो साइड की सिलाई लगाएंगे देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये जो डोरी है इस पर सिलाई नहीं आना चाहिए, इसको इस तरीके से हटा देंगे ऐसे करके। और ये जो हमने पट्टी लगाई है इसका सेंटर इस तरीके से मिला देंगे ताकि ये थोड़ा ऊपर नीचे ना हो, क्योंकि ऊपर नीचे हो जाएगा ना तो थोड़ा एक अजीब सा लगता है। बाकी अगर इसको मिला के सिलाई लगाएंगे तो ऊपर नीचे नहीं होगा। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये सिलाई लग गई। उसके बाद में एक पैर की सिलाई लगा देंगे लूज टाइट की।
ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये सिलाई लग गई है पूरी और दोनों सिलाई लगा दी है। इसी तरीके से मैं ये वाली साइड में भी सिलाई लगा लूँगा और उसके बाद में बाजू हम किस तरीके से चढ़ाएंगे वो दिखाएंगे आपको, और घेरा फोल्ड करेंगे, फिर उसके बाद हम दिखाएंगे आपको फाइनल लुक। ये देखिए दोस्तों, ये इसकी बाजू है, बाजू पे मैंने इस तरीके से ये सिलाई लगा ली है। अब ये देखिए इसको इस तरीके से मुड्ढे को नाप लें चढ़ाने से पहले, तो हमारा ये ठीक आ रहा है। और एक इस तरीके से देखिए सेंटर का कट लगा लेंगे ये, और इसको देखिए इस तरीके से ऐसे करके पकड़ेंगे ये बाजू को, और जो हमने कट लगाया था इस कट पे ही देखिए इसको इस तरीके से रखेंगे ऐसे, और इसको फोल्ड कर देंगे मार्जिन को इधर, जो ये मार्जिन आ रहा है इसको, ये देखिए इस तरीके से, और ऐसे करके बाजू को रखते जाएंगे बराबर और चढ़ाते जाएंगे ऐसे करके। देखिए ये, ये देखिए ये कट आ गया सेंटर वाला, इसको इस तरीके से रख लेंगे ऐसे, ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके आराम आराम से चढ़ाएंगे, थोड़ी थोड़ी इसको रख के और पकड़ के देखते रहेंगे तो आपकी देखिए बाजू एकदम बराबर है। ये देखिए इस तरीके से देखिए ये बाजू देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ चढ़ गई है। ये देखिए कहीं से झोल नहीं है। बाकी ये हल्का फुल्का जो होता है नमसा, तो ये प्रेस लगती है, प्रेस लगते के साथ में ये बिल्कुल साफ़ हो जाती है। इसी तरीके से मैं ये दूसरी बाजू भी चढ़ा लूँगा और मैं आपको फिर इसके घेरे की फोल्ड करके आपको दिखा। ये देखिए दोस्तों, ये दोनों बाजू मैंने इस तरीके से चढ़ा ली है। चढ़ाने के बाद में देखिए ये इसका घेरा है। घेरे को हमें कितना फोल्ड करना है, आधा इंच एक इंच, जितना भी आपको फोल्ड करना है आप ले लें। हमने एक इंच रखा है। ये देखिए इसको इस तरीके से, ये देखिए इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए इसका मार्जिन इधर है और इसका मार्जिन इधर है। अब इसको मैं पूरा फोल्ड कर लूँगा और फोल्ड करने के बाद मैं आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये इसकी फाइनल लुक है। इस तरीके से मैंने यहाँ पे तीन बटन लगा दिए हैं। ये देखिए पहनने के बाद में ये इस तरीके से आएगा, ये लूज लूज। और ये जो हमने डोरी लगाई थी इसका फ़ायदा क्या है, देखिए इसको इस तरीके से ऐसे करके आप अपने फिटिंग के हिसाब से कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे करके जितना भी आपको फिटिंग करना है आप इसको इस तरीके से करेंगे, ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके, तो इसको यहाँ पे आप डोरी को ऐसे करके बांध देंगे।
ये देखिए जितना भी आपको कमर चाहिए फिटिंग में, ये देखिए इस तरीके से, और इधर से इसको और कर लेंगे ऐसे करके, बिल्कुल कमर आपकी जितनी भी कम होगी, ये देखिए इस तरीके से ऐसे करके इसको बांध देंगे। और बांधने के बाद में इसका जो ये गैदर है इसको इस तरीके से सब जगह बराबर कर लेंगे। तो ये ये डिजाइनिंग के हिसाब से भी आ जाएगा। अगर इसको आपको ये टाइट हो जाता है तो इसको यहाँ से खोल के लूज भी कर लेंगे आप। तो ये इस तरीके से आपको पहनने में बहुत आसानी रहेगी। ये ये चीज़ जो है देखिए, अभी तो ये डम्मी के हिसाब से है ना, क्योंकि ये डम्मी के साइज़ के हिसाब से नहीं है, डम्मी बहुत छोटी है, क्योंकि चेस्ट का जो साइज़ होता है वो थोड़ा सा एक आधे इंच लूज रख सकते हैं। बाकी कमर से आपका अगर लूज टाइट करना है तो आप यहाँ से लूज टाइट कर सकते हैं आराम से। इस तरीके से देखिए, जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ से ऐसे करके ऐसे भी कर लेंगे। और ये डोरी का जो है, यहाँ पे जो कंट्रास्ट करके ये डोरी लगा दी है, ये ऐसे साइड से लटकेगी तो थोड़ा डिजाइनिंग भी हो जाएगा। ये देखिए, मैं इसको हल्का सा आपको इस तरीके से देखिए तिरछा करके दिखाता हूँ। ये जैसे इस तरीके से आएगी तो जब आप इसको बांधेंगे ना तो ये इस तरीके से इसकी आ जाएगी। बहुत आसानी से, बहुत ईजी तरीके से आप बना सकते हैं अपने घर में भी इसको। तो वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.